नमस्कार दोस्तों, ReEducation academy में एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत है। और जैसा कि जानकारी है कि हम लोग आरओ के हिंदी के लिए एक लेक्चर पर्यायवाची पर टेक्स्ट के रूप में जो अपलोड किया हुआ है और उसके माध्यम से हम लोगों ने उस पर्यायवाची के बारे में कुछ नियम और कुछ कॉन्सेप्ट, कुछ सावधानी इत्यादि बिंदुओं को जो है स्पष्ट करने का प्रयास किया है, जिसके माध्यम से आप प्रभावी ढंग से परीक्षा में अपने आप को प्रस्तुत कर पाएंगे। तो कुछ महत्वपूर्ण जो है पर्यायवाची के शब्द जो अक्सर परीक्षा में पूछे जाते हैं और जिनमें एक ट्रेंड और एक ट्रिक के आधार पर हमारे स्तर पर स्वयं ही जो है पर्यायवाची के शब्दों का संकलन किया गया है और इनके माध्यम से आप अपने आप को बहुत ही प्रभावी ढंग से परीक्षा में प्रस्तुत कर पाएंगे। तो हम लोग कुछ महत्वपूर्ण पर्यायवाची के शब्दों को इसमें देखने का प्रयास करते हैं। जैसे एक वन है, जंगल है, इसके पर्यायवाची अक्सर परीक्षा में पूछे जाते हैं। आर ओ ग्यारह में भी इससे क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो यहाँ पर एक चीज़ आपने देखा कि हमने पहले ही स्तर पर जो है इसमें अरण्य को लिखा हुआ है। हम यहाँ पर जंगल भी लिख सकते थे, लेकिन हमने एक ऐसे शब्द का चयन किया हुआ है जो कठिन है। जैसे जंगल का मतलब तो वन, जंगल ये तो हम जानते ही हैं कि एक दूसरे के पर्यायवाची हैं, लेकिन हमने अरण्य को लिख दिया। ऐसा इसलिए क्योंकि जो शब्द पहले ही हम लिख देंगे तो कम से कम एक शब्द तो हमारा तैयार ही हो जाएगा। तो ये हमारा पैटर्न कम से कम होना चाहिए और हर व्यक्ति के, हर प्रतियोगी लोगों के लिए अलग-अलग अपने जो है तैयारी के नियम हो सकते हैं, लेकिन एक अप्रोच होना चाहिए, एक तरीके होना चाहिए जिससे हम शब्दों को आसानी से और ज़्यादातर, मतलब दो पॉइंट्स इसमें हैं, एक तो हम ज़्यादा से ज़्यादा शब्दों को कवर करें और दूसरा जो है कि वो आसान तरीके से हो। तो अरण्य को जो है जंगल कहा जाता है और वन, ये दोनों ही आसान परिभाषा है। तो अब यहाँ पे तीन शब्दों को जो है अगर देखा जाए, कानन, वन, विपिन, तीनों में ना शब्द जो है आ रहे हैं। तो ये थोड़ा सा एक साथ अगर कुछ, जैसे हम जब इंटरमीडिएट और हाई स्कूल की परीक्षाओं में जो है इस टॉपिक को पढ़ते थे तो वहाँ पर हम लोग तीन या पाँच या इस तरीके से जो है पर्यायवाची के शब्दों को याद करने का प्रयास करते थे और उसमें भी एक ट्रेंड होता था। जैसे इसमें एक तुकांत दिख रहा है ना का, तो कानन, वन, विपिन, तो एक साथ अगर हम इसकी परिभाषा देख लेंगे अरण्य की, तो हमारे पास जो है कानन, वन, विपिन और जंगल तो हम पहले से ही जानते हैं। अब आपके सामने बच रहा है कांतार और अटवी। इन दोनों शब्दों को थोड़ा सा हम ध्यान में रख लेंगे। विपिन शब्द अगर आपका कोई मित्र है विपिन, तो आप ये सोच लीजिए कि वह व्यक्ति जो है जंगल की परिभाषा उसके नाम में है। तो इस तरीके से किसी घटना से जोड़ जोड़ कर आप जो है इस टॉपिक को बेहतर ढंग से तैयार कर सकते हैं। <clears throat> आगे हम लोग देखते हैं अग्नि है, आग है, अग्नि है, ये शब्द जो है आती हैं। यहाँ पे एक शब्द और है अनिल, और एक शब्द आता है अनल है, एक शब्द आता है अनिल। तो हमने पूर्व के जो है लेक्चर में पर्यायवाची पर जो आधारित था उसमें कुछ नियम और कुछ सावधानी, कुछ अभ्यास को बताया था और एक टॉपिक हमने बताया था तुलना। तो ऐसे सवालों को हल करने के दौरान आपको तुलना का भी ध्यान रखना होगा। कहने का मतलब यह है कि अनिल और अनल, तो आपको यहाँ पे ध्यान रखना होगा कि दोनों ही शब्द मिलते जुलते हैं परंतु एक नहीं है। तो अब हमें क्या करना है कि अनल जैसे आए तुरंत ही अनिल के बारे में भी सोचना। अनल आग है और अनिल जो है समीर है, वायु है, हवा है, पवन है। तो इस तरीके से जो है इसमें अंतर स्पष्ट हो जाएगा। जैसे आग छोटा है और जो है पवन बड़ा है, या जो है आग छोटा है वायु बड़ा है, क्योंकि उसमें एक मात्रा भी है। तो यहाँ पर अनल भी जो है वो अनिल से छोटा है। शब्द को अगर देखा जाए तो इस आधार पर याद करने में जो है आसानी हो सकती है, या हर प्रतियोगी के अपने अपने तरीके होते हैं याद करने का, लेकिन तुलना का जो है ध्यान आप लोगों को निश्चित तौर पर अपने आप में जो है बनाए रखना है, क्योंकि तुलना करके जो है आप चीज़ों को आसानी से समझ पाएंगे, पकड़ पाएंगे। तो यहाँ पे आपको ये ध्यान में रखना होगा कि जो है तुलना जो है आप ज़रूर करते रहिए। तो यहाँ पे जो है अनल का मतलब हो जाता है आग। अनल जिस तरीके से उसी तरीके से है यहाँ पे दहन, और अगला है ज्वलन, अगला है हुतासन। तो यहाँ पे जिस तरीके से पिछले शब्द में जो हम लोगों ने कानन वन विपिन को देखा, उसी तरीके से इसमें भी एक ट्रेंड दिख रहा है, अनल दहन ज्वलन और हुतासन। इस सब में जो है नाना का जो है उच्चारण है। अगर एक साथ करके इनको याद किया जाए तो याद करने में आसानी भी होता है। तो इसके साथ में वायु सखा, शिखी, धूम्रकेतु और धनंजय, ये शब्द भी जो है अग्नि या आग के पर्यायवाची के रूप में आते हैं। अब हम लोग अगले शब्द को देखेंगे, पर्वत। ये भी बहुत ही लोकप्रिय पर्यायवाची का शब्द है, यहाँ से अक्सर सवाल परीक्षा में पूछे जाते हैं। तो पर्वत के लिए क्या है? गिरि है, शैल है, नग है, अचल है, भूधर है, महीधर। आपको पिछली कक्षा में हम लोग ये बताए थे कि पृथ्वी में जब धार या धारा शब्द जुड़ जाता है तो वो पर्वत हो जाता है। तो अब भू जो है वो पृथ्वी की परिभाषा है, पर्यायवाची है, तो अब इसमें धार शब्द लगा हुआ है, तो इसलिए ये शब्द स्वतः ही जो है पर्वत का पर्यायवाची हो जाता है। बाकी कुछ शब्दों को और हम देख लेंगे। अचल जैसे शब्द है, अचल का तात्पर्य यह है कि जिसे जो चलता ना हो, जिसे हिलाया ना जा सके, जिसे परिवर्तित ना किया जा सके, तो निश्चित तौर पर पर्वत के आकार से इसका अर्थ साम्य रखता है और अचल भी इसका जो है पर्यायवाची हो जाता है। तो इस तरीके से शैल तो स्वतः ही जो है पर्वत से जुड़ा हुआ है, पत्थर शैल से, तो ये पर्वत हो जाएगा। तो यहाँ पर जो है इस तरीके से अगर पर्यायवाची शब्दों की तैयारी की जाए तो निश्चित तौर पर एक से दो बार और किसी भी जो है टॉपिक को कम से कम अगर हम इस तरीके से फैक्चुअल परीक्षा के लिए तैयारी कर रहे हैं तो निश्चित तौर पर कम से कम तीन बार ज़रूर पढ़िए। और पढ़ने के बीच में अंतराल नहीं होना चाहिए कि एक टॉपिक को अगर हम एक दिन पढ़ते हैं उसके बाद दस दिन तक नहीं पढ़ते हैं तो वो पीछे की चीज़ें जो है भूल जाती हैं। इसलिए हमारा ये प्रयास होना चाहिए और आप लोगों से इस तरीके की अपेक्षा है कि एक टॉपिक पढ़ने के बाद आप उसे दूसरे दिन या तीसरे दिन अवश्य पढ़ लें और ऐसा करके आप कम पढ़िए, लेकिन आपके पढ़ने का एक टेक्निक होना चाहिए, एक बेहतर अप्रोच होना चाहिए, आपकी पढ़ाई मूल्यांकन पर आधारित होना चाहिए। ऐसा करके आप जो है अपनी तैयारी को न केवल सहज बना पाएंगे बल्कि आत्मविश्वास के साथ परीक्षा में भी अपने आप को प्रस्तुत कर पाएंगे, जहां कम समय में बेहतर ढंग से सवालों को हल कर पाएंगे आप। अगला टॉपिक है पृथ्वी। पृथ्वी में भूधरा वसुंधरा, जिस तरीके से हम लोग प्रारंभिक कक्षाओं में एक जो है तुकांत के साथ पढ़ते थे, तो भूधरा वसुंधरा इस तरीके से रा रा का जो है इसमें उच्चारण हो रहा है तो ये आसान है। धरती उसकी है ही, उर्वी जो है उर्वरा से जैसे बनता है कि पृथ्वी जो है उर्वरा के रूप में भी जानी जाती है, तो इसलिए ये शब्द भी है। अवनि और अंबर ये दोनों एक दूसरे के पर्यायवाची हैं, तो इस आधार पे भी ये तैयार हो जाता है। अंबर माने आकाश होगा और उसका उल्टा पृथ्वी है तो अंबर का जो अवनी हो जाता है। तो मेदिनी है और क्षिति है। तो इस तरीके से शब्दों को अगर हम तुलना करके उसके अर्थों को जोड़ करके उसके भाव से और किसी व्यक्ति का अगर नाम है तो उससे जो है उसका साम्य बना करके जो है हम आसानी से याद कर सकते हैं। हम आगे बढ़ते हैं जो है इसमें। अगला है जो है अमृत, ये भी बहुत ही लोकप्रिय पर्यायवाची का शब्द है और यहाँ पर जो नोट्स आप लोगों को जो है इस स्क्रीन रिकॉर्डिंग के माध्यम से उपलब्ध करवाया जा रहा है वो बेसिकली अति आवश्यक है और परीक्षा में यहाँ से ही जो है लगभग 99% क्वेश्चन आपके पूछे जाएंगे, तो इसलिए बार बार इसको जो है आप पढ़िए। ये जितने भी पूछे अभी तक आरओ में जो पूछे गए हैं उनसे संबंधित सवाल तो है ही, बल्कि अन्य सभी उसी स्तर के जो है परीक्षा में पूछे गए पर्यायवाची के शब्दों को अभी जो है संकलन इसमें करने का प्रयास किया गया है। अमृत है सुरभोग।
अब यहाँ पे देवताओं की जो पर्यायवाची है, अगर उसमें हम भोग शब्द लगा देते हैं तो वो स्वतः ही जो है वो अमृत की परिभाषा हो जाता है। ऐसा माना जाता है देवता जो है वो अमृत का पान करते हैं, क्योंकि देवताओं के बारे में एक और भी शब्द आता है कि वो अमर होते हैं, अजर होते हैं। जो अमर भी जो है वो देवता का परिभाषी पर्यायवाची भी है। तो निश्चित तौर पर अमृत का जो पान करते हैं वही जो है देवता होते हैं। तो निश्चित तौर पर देवताओं के साथ में जो भोग शब्द या जो जोड़ दिया जाए तो वो स्वतः जो है अमृत की परिभाषा हो जाएगी, तो सुरभोग हो जाए। सुधा हम लोग पहले से ही जानते हैं और आसान शब्द है, सोम भी होता है। हम लोग जब वैदिक सभ्यता का अध्ययन करते हैं तो वहाँ पे भी सोम का जो है उल्लेख जो है आता है प्राचीन इतिहास में। तो इस तरीके से इन शब्दों से अमीय भी अमृत से भी जो है बड़ा बना हुआ शब्द है, पीयूष भी बना हुआ है, तो जीवनोदक एक शब्द जो है इसमें और आता है। तो इस तरीके से जो है हम आ, कुछ शब्दों को जो है बेहतर ढंग से तैयार कर सकते हैं। यहाँ पे एक और भी चीज़ ध्यान में रखना है कि जब हम जो है किसी परीक्षा में आ, सवालों को हल करते हैं तो कई बार ऐसी भी स्थिति आती है कि वहाँ पे हमें दो या तीन शब्दों का आ रहा है लेकिन एक का नहीं आ रहा है। तो वहाँ पे हम अगर कुछ शब्दों का निश्चित तौर पर अच्छे ढंग से अध्ययन कर लेते हैं तो हो सकता है कि चारों ना आए लेकिन तीन अवश्य आ रहे होंगे और उसके आधार पे हम चौथे विकल्प का उत्तर निकाल सकते हैं या चौथे विकल्प के आधार पर जो उत्तर निकाल सकते हैं। अगर तीन का एकदम स्पष्ट अर्थ हमें पता है और उसका जो है वो पर्यायवाची शब्द प्रश्न में नहीं है तो निश्चित तौर पर जो अभी चौथा विकल्प बचा हुआ वही उसका उत्तर होगा। ऐसे इस तरीके के सवालों में कई बार स्थिति बनती है, तो इसलिए आप लोगों को ये भी ध्यान में रखना आवश्यक है। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। घोड़ा बहुत ही महत्वपूर्ण है। आरओ की परीक्षा में जो है दस में भी पूछा गया है और मुख्य परीक्षा में भी जो है ये प्रश्न आ चुका है। तो यहाँ पर घोड़ा जो है वो एक अश्व ही उसका जो है पर्यायवाची है, जो कि हम लोगों को पहले से पता है। घोड़ा से ही घोटक बनता है, तुरंग भी बनता है, है बनता है और बाजी बनता है। रविसुत, रविसुत का मतलब क्या होता है? सूर्यपुत्र। अब यहाँ पे इसका एक और भी जो है पर्यायवाची लिखा जा सकता है, लेकिन यहाँ पे इसलिए नहीं लिखा गया है क्योंकि हमें इसे विश्लेषण में आप लोगों को समझाना था। तो इस आधार पर रविसुत जो शब्द है वो जहाँ जहाँ पे भी जो सूर्य की पर्यायवाची आती है और उसमें अगर हम सुत शब्द जोड़ते हैं तो वो क्या बन जाएगा? वो बन जाएगा घोड़े की जो है पर्यायवाची। और एक शब्द यहाँ पे सैंधव आता है जो कि एक विशिष्ट प्रकार का शब्द है। तो हमें ये ध्यान में रखना है कि किसी भी शब्द के पर्यायवाची में जो सामान्य प्रकार के हैं, जिनको हम किसी अर्थ से जोड़ते हैं, उसको तो इस रूप में हम तैयार कर लेते हैं, बाकी बचे हुए शब्दों को हम थोड़ा सा केयर कर लेते हैं, उस पर सावधानी बरत लेते हैं, तो हमारा लगभग वो टॉपिक जो आसानी से तैयार हो जाता है। अगला जो है सवाल हम उसको देखने का प्रयास करेंगे। आकाश।
आकाश जो है गगन शून्य नभ, अगर इसको जो है हम लोग एक साथ में जो है कुछ समुच्चय करके जो शब्दों को देखने का प्रयास करें तो इन तीनों शब्दों को बनता है। जैसे लिखने के संदर्भ में आप जब ऐसे परीक्षा में जो है सम्मिलित होते हैं जहाँ पर लिखने वाले सवाल आते हैं, पूर्व में जो है लोअर पीसीएस की परीक्षा में इस तरीके का प्रावधान था, यद्यपि वो लोअर पीसीएस के अंतर्गत जो भी पद सम्मिलित हैं वो उन सभी पदों पर भर्ती UPSSSC Lucknow के माध्यम से किए जा रहे हैं, तो वहाँ की परीक्षा के रूप में थोड़ा सा परिवर्तन किया गया है और जल्द ही उसके लिए जो है UPSSSC के द्वारा जो है प्रिलिमिनरी टेस्ट जो है आयोजित किए जाएंगे, प्रिलिमिनरी एलिजिबिलिटी टेस्ट जो है आयोजित किए जाएंगे, जिसका अपना एक सिलेबस दिया गया है और जल्द ही उस पर अपना इस चैनल के माध्यम से एक कोर्स भी स्टार्ट किया जाने वाला है, तो वहाँ से आपको उसकी तैयारी के बारे में जानकारी मिल जाएगी। तो आकाश के बारे में हम लोग देख रहे थे, गगन शून्य नभ अनंत। अब ये शब्द जो है इसके अर्थ से जो है जुड़ा हुआ, आकाश की भी कोई सीमा नहीं दिखाई पड़ती है और अनंत भी कुछ इसी तरीके से दिखाई पड़ता है, अंतरिक्ष भी कुछ इसी तरीके से दिखाई पड़ता है, आसमान भी जो है उसी से जुड़ा हुआ है। अवनी और अंबर हम लोगों ने पढ़ ही लिया है। व्योम शब्द जो है गगन शून्य नभ व्योम, हम लोग जब पिछली बार लेक्चर लिए थे तो उसमें भी इसका जो है चर्चा किए थे। एक फलक शब्द आता है जो कि अक्सर जो है विभिन्न प्रकार के बॉलीवुड के फिल्मी गानों में जो इसका प्रयोग किया जाता है, तो ये भी वहाँ से आप जोड़ करके इसे आसानी से याद कर सकते हैं। एक शब्द आ गया यहाँ पे विशिष्ट शब्द अभ्र है, जो कि आपको ध्यान में रखने की आवश्यकता है। आपको हर सवाल पर, हर प्रश्न पर ट्रिक का भी जो है प्रयोग करते रहना है, किसी व्यक्ति के नाम से, किसी स्थान के नाम से, किसी फिल्म के नाम से, किसी गाने के नाम से उसको जोड़ करके देखने का प्रयास करना होगा। इससे आपकी तैयारी न केवल आसान होगी बल्कि आप में एक आत्मविश्वास भी जो है बढ़ेगी। ऐसे ट्रिक के माध्यम से याद करने में कोई भी जो है समस्या नहीं है, ना कि जो है परीक्षा में प्रश्न को गलत करने। परीक्षा में प्रश्न को गलत करने से बेहतर का आप विभिन्न प्रकार के माध्यमों को, विभिन्न प्रकार के ट्रिक्स को जो है अपनाने का जो है प्रयास आप कर सकते हैं। अगला सवाल है आनंद। आनंद जो है ये एक ऐसा शब्द है जो कि परीक्षा में पूछ लिया जाता है और अगर किसी को इंटरव्यू में जो जुबानी पूछ लिया जाए तो कई बार ऐसी स्थिति असहज हो जाती है कि हम उसका उत्तर बहुत ही सहज ढंग से देने में असमर्थ हो जाते हैं और उस सवाल का जवाब हम लोग नहीं दे पाते हैं। तो यहाँ पे ये ध्यान में रखना है कि ऐसे शब्दों को हम लोग थोड़ा सा रुक करके देख लिया करें। जैसे आनंद, सुख, चैन, प्रसन्नता, हर्ष, प्रमोद, आमोद जैसे हो गया, उल्लास हो गया, आह्लाद हो गया, मोद हो गया, विनोद। तो ये सारे शब्द जो है वो कहीं ना कहीं जो है इसी शब्द के अर्थ को व्यक्त करते हैं और हम लोग इन शब्दों को अपने व्यवहार में सुनते हैं, किताबों में, मैगजीन्स में देखते भी हैं, लेकिन किसी समय विशेष पे याद नहीं हो पाता है। तो हमें थोड़ा सा इस पर रुक करके देखने की ज़रूरत है। आपका कोई मित्र विनोद होगा जी, जो आपका बहुत ही जो है घनिष्ठ मित्र होगा, तो आप जो है उसको इस रूप में देखिए कि वो जो है आनंद की परिभाषा, पर्यायवाची।
तो इस तरीके से जो है आपकी ये तैयारी आसान हो सकती है। अगला शब्द है सूर्य। ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण है, अक्सर परीक्षा में यहाँ से सवाल जो है पूछे जाते हैं। अब हम लोग जब प्रारंभिक कक्षाओं में जो है इस शब्द के पर्यायवाची को याद करते हैं तो दिनकर, दिवाकर, भानु, भास्कर, तो एक तो आपका इस तरीके से याद हो सकता है चार शब्द। यद्यपि इसे आप अगर देखेंगे निकाल करके शब्दों के अर्थ को तो स्वतः ही ये प्रतीत होगा कि यह सूर्य का जो है पर्यायवाची है। जैसे सविता, इसका भी उल्लेख आपके जो है सूर्य के रूप में जो है ऋग्वेद काल में जो है हुआ है, जो प्राचीन इतिहास में हम लोग पढ़ते हैं। रवि तो उसके जो है शब्द के रूप में आता ही है, आदित्य भी आता है। कोई न कोई ऐसा व्यक्ति आपका मित्र होगा जिसका नाम आदित्य जरूर होगा, तो आप उससे इसका जो है साम्य बना सकते हैं। भानु भी अक्सर जो है लोगों का जो है नाम होता है, दिवाकर भी जो है नाम होता है। तो ये दिवा से दिन और कर, तो उससे बन करके बना, दिन कर, दिवाकर, प्रभाकर, तो ये सारे शब्द कर शब्द जो लगे हुए हैं दिन में जो है वो शब्द भी जो सूर्य का जो परिभाषा हो जाता है। जैसे निशा में जब हम शब्द कर जोड़ देते थे तब क्या बन जाता था, निशा में जब हम कर शब्द जोड़ देते थे वो चंद्रमा बन जाता था। उसी तरीके से जो है जब हम दिन में जो है जोड़ देंगे तो वो जो है हो जाएगा वो सूर्य की परिभाषा। तो इस तरीके से जो है ये शब्द जो है इसी तरीके से ट्रिक के माध्यम से याद करने में जो है आप लोगों को आसानी हो सकती है। अभी आ, इसमें जो है सूर्य की परिभाषा अक्सर परीक्षा में यहाँ से जो है अगर देखा जाए तो यहाँ से अक्सर सवाल पूछे जाते हैं। तेरह में भी जो है यहाँ समीक्षा अधिकारी से सवाल जो है पूछे गए हैं। तो ये सब थोड़े थोड़े से टेक्निक्स हैं जिसका आप प्रयोग करेंगे तो आप आसानी से जो है इसे देख पाएंगे। हम लोग आगे की तरफ जो है बढ़ेंगे। आम है, आम जो है एक लोकप्रिय फल है जिसे आम्र है, अमृत फल है, पियम्बु है, पिक प्रिय है, पिक बल्लभ है। अब यहाँ पे जो है इस तरीके से जो है ध्यान में रखना है, सहकार है, रसाल है। ये क्वेश्चन सहकार पूछा भी जा चुका है प्रश्न में, तो सहकार शब्द को ध्यान में रखना है। अम्ब है, आम है, अमृत फल है। ज़्यादातर जो है आस आ से जो प्रोनाउंसिएशन उच्चारण यहाँ पे हुआ है, इसको ध्यान रख लेंगे। अगला पास है, पियम्बु है, पिक प्रिय है, पिक बल्लभ है, सहकार है, रसाल है, फल श्रेष्ठ, तो इसके रूप में प्रयोग में लाया ही जाता है। अगला है आँख, ये भी बहुत ही लोकप्रिय जो है शब्द है जो अक्सर जहाँ से परीक्षा में सवाल पूछे जाते रहे हैं।
आँख के जो है रूप में हम इसको देखने का जो है प्रयास करते हैं। लोचन चक्षु नेत्र, नेत्र भी है, चक्षु है, लोचन भी है, अक्षी है, ईक्षण है, प्रेक्षण है, नयन और दृग, दृग जो है ये सब आते हैं जो है दृग से आंसू बहने की बात आती है तो मतलब आंख से आंसू बहने की बात होती है। तो इसमें से कई ऐसे शब्द होंगे जिनसे आप पहले से परिचित होंगे और जो नहीं है उसे आप याद कर लीजिए। जैसे ईर्ष्या है, डाह, जलन, कुढ़न, मत्सर और द्वेष। यहाँ पे एक शब्द आ रहा है मत्सर, जो कि परीक्षा में भी पूछा गया है। तो ऐसे शब्दों को हम ध्यान में जरूर रखेंगे जो अपने अर्थ में विशिष्ट हैं या जिनका कि पर्यायवाची के मूल शब्द से जो है साम्य प्रतीत नहीं होता है। यद्यपि होता है लेकिन हमारे और आपके ज्ञान के कमी के कारण से हम उस निष्कर्ष पर नहीं पहुंच पाते हैं। इसलिए हमें और आपको ये ध्यान में रखना है कि ऐसे शब्दों की जो है बार बार जो है प्रयोग में लाने से वे शब्द जो है निश्चित हो जाते हैं। अगला शब्द है उन्नति। उन्नति शब्द को क्या कहा जा सकता है? आगे बढ़ना या उत्थान जिसके लिए प्रयोग होता है, उत्क्रमण होता है, आगे बढ़ना। आरोह माने भी ऊपर बढ़ना होता है, विकास माने होता है, तरक्की होता है। यहाँ पे अंडरलाइन भी किया गया, उन्मेष एक शब्द आया हुआ है। उन्मेष का मतलब उन्नति होता है। कई ऐसे लोग हैं जिनका नाम ही जो है उन्मेष होता है। उन्मेष का मतलब उन्नति से है, विकास से है, यह एक सकारात्मक शब्द है। तो उन्मेष शब्द को हमें यहाँ पे ध्यान में रखना होगा। अगला शब्द है पूजा। पूजा से भी सवाल कई बार पूछे गए हैं इस शब्द को। अब यहाँ पे जो है ये अगर देखा जाए तो स्त्रीलिंग के ज़्यादातर शब्दों का, जैसे अर्चना, आराधना, उपासना, ये शब्द नाम क्या है? ये सब जो है स्त्रीलिंग के नाम है। और ये सारे नाम आपके जो है परिचित में, चाहे आपके फैमिली में या रिलेशन में, या अगर देखा जाए तो इसी तरीके से आपके क्लासमेट में कोई ना कोई जो है लड़की पढ़ाई के दौरान जरूर रही होगी। तो आप उस लड़की के नाम को जो है इस पर्यायवाची से साम्य करके जो है इसे तैयार कर सकते हैं। यहाँ पर माध्यम कोई भी हो, आपका प्रश्न सही होना चाहिए और आपके परीक्षा देने की प्रक्रिया सही होना चाहिए। आप किसी भी तरीके से ट्रिक से रट कर कैसे भी आप तैयार करें, ज़्यादा से ज़्यादा सवालों को इस माध्यम से आपको तैयार करने की जो आवश्यकता है, और ऐसा करके आप कर सकते हैं। इबादत एक उर्दू किस्म का शब्द है, खैर इसके साथ आप जो है ला सकते हैं। अगला शब्द जो है हम लोग देखने का प्रयास करते हैं कि उल्लू जो है, अगला शब्द है उल्लू। कौशिक है, लक्ष्मी वाहन है, उलूक। उल्लू से उलूक भी बन जाएगा और कौशिक शब्द ये जो है लाया गया है, जो है कौशिक। और दूसरा शब्द जो है यहाँ लक्ष्मी के जो है वाहन के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है, इसलिए उल्लू शब्द इसके रूप में प्रयोग में किया गया है। अगला शब्द है जो है यहाँ पे कमल।
अगला शब्द जो है कमल है। तो अब यहाँ पे ये ध्यान में रखना है कि हमने कल भी बताया था कि जो है पानी की जो भी पर्याय पर्यायवाची होता है उसमें जा शब्द जोड़ देने से, क्योंकि पंकदन अज हो जाएगा, अज माने उत्पन्न होना, तो जल में उत्पन्न होने वाला यानी कि कमल हो जाता है। तो पंकज, अंबुज, नीरज, तोयज, ये सब जो है आ, कमल की पर्याय भाषा है। सतदल, सतपत्र और सरोज, यह सा से उच्चारण है। अगला है राजीव भी हर व्यक्ति का कोई ना कोई मित्र होता है, अरविंद भी जो है मित्र होता है। और इसी तरीके से जो है आप जो है नीरज भी कोई ना कोई मित्र जरूर आपके जरूर होंगे, लोकप्रिय व्यक्ति है, नाम है जो है पंकज भी होंगे। तो इस तरीके से अगर आप देखते हैं तो इन शब्दों को जो है नाम से जोड़कर याद करने में आसानी होगी। सरोज भी जो से सर से जो बना हुआ है, उत्पन्न होने वाले सर माने जो है तालाब होता है, तालाब में कौन उत्पन्न होता है, कमल होता है। तो और बाकी ये पुंडरीक जो है कोकनद है, उत्पल है, मकरंद है, अब्ज है, अम्भोज है, इसको भी जो याद आप कर लेंगे। पुंडरीक और कोकनद, पुंडरीक भी लोगों का नाम होता है। तो ऐसा करके इस शब्द को जो है आसानी से याद किया जाना आसान हो जाएगा। ऊंचा शब्द है, उच्च है, ऊपर है, ऊर्ध्व, ऊर्ध्व, ऊर्ध्वाधर होता है। और इसी तरीके से जो तुंग है, उत्तुंग है, ये शब्द जो है मिलते जुलते हैं। आप एक बार ध्यान से सोचिएगा इन सब शब्दों को, पर्यायवाची को पढ़ने के दौरान आपका मन और मस्तिष्क बहुत ही जो है ध्यान केंद्रित होना चाहिए और ऐसा करके ही आप जो पर्यायवाची के शब्दों को आप सही कर पाएंगे। तो ऊंचा का जो है उच्च है, ऊपर है, ऊर्ध्व है, तुंग है और उत्तुंग जो है आया हुआ है। अब जो है आगे की जो है हम बढ़ते हैं सवालों पर। जो है धन संपत्ति, श्री समृद्धि रिद्धि, ये शब्द एक तरीके से मिला हुआ है। रिद्धि है, समृद्धि है और श्री है, संपत्ति, संपदा, संपन्नता। तो ये अगर देखने का हम लोग प्रयास करें तो आसान है। धन या संपत्ति दोनों ही अगर आते हैं तो भी आप धन की जो संपत्ति भी कहा जाता है। तो श्री समृद्धि रिद्धि हो गया, संपत्ति संपदा संपन्नता हो गया। तो इस आधार पर जो है यहाँ पे दो ही जो है समुच्चय बन रहे हैं और उन दोनों समुच्चय को अगर हम लोग देख लेते हैं तो निश्चित तौर पर हमारा ये सवाल अपने आप में जो है सही हो जाता है। तो रिद्धि समृद्धि, संपत्ति संपदा और संपन्नता इसके श्रेणी में आ जाता है। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। कपड़ा पोशाक है, परिधान है, पहरवा है, वसनपट चीर, ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। ये सवाल अब तक जो है समीक्षा अधिकारी में, बीएड एंट्रेंस की परीक्षा में, टीईटी की परीक्षा में और यूपी ट्रिपल एससी की परीक्षा में कई बार पूछा गया है। और अभी हाल में अब संपन्न आगे आने वाले समय में होने वाले परीक्षा यूपी ट्रिपल एससी में भी ये सवाल पूछा ही पूछा जाएगा, इसलिए आपको इसे जो है विशेष रूप से तो तैयार करने की जो है आवश्यकता है। वस्त्र तो आप लोग जान ही रहे हैं कि इसके जो परिभाषा में आता है। तो कपड़ा का पोशाक, परिधान, पहरवा, ये तीनों एक समुच्चय में पास से जो है इसका उच्चारण प्रारंभ होता है। पोशाक, परिधान, पहरवा, वसन, पट, चीर और वस्त्र आ गया। अगला जो है आकाश की जो परिभाषा होती है वो अंबर, आकाश की जो परिभाषा होती है अंबर, वो भी जो है इसी की श्रेणी में आता है। लिबास हम लोग पहन जानते ही हैं। दुकूल एक विशेष प्रकार का शब्द है जिसे याद करने की जो है ज़रूरत आपके लिए है। और ये शब्द को जो दुकूल को याद कर लिए, दुकूल का मतलब होता है कपड़ा। कल्प वृक्ष, ये भी सवाल पूछे गए। कल्पतरु देव वृक्ष, कल्प वृक्ष एक महत्वपूर्ण वृक्ष माना जाता है, एक जो है विशिष्ट किस्म का जो है वृक्ष माना जाता है, एक बहुत ही उच्च स्तर का वृक्ष माना जाता है। सभी वृक्षों में जो इसे उच्च दर्जा दिया जाता है, इसीलिए इसे देव वृक्ष भी के नाम से जाना जाता है। हरि चंदन यानी कि एक चंदन का वृक्ष होता है, लेकिन हरि मतलब भगवान के लिए, ये देवता के लिए जो चंदन के रूप में काम करता है वो क्या होता है, वो जो है कल्प वृक्ष के रूप में काम करता है। मंदार है और पारिजात। तो इस तरीके से ऐसे शब्दों को कुछ को हम उसके शब्द से जोड़ लेंगे और कुछ को जो है हम लोग उसके अर्थ से जोड़ लेंगे और कुछ को हम लोग याद कर लेंगे। तो इस आधार पर जो है हम पर्यायवाची के शब्दों को जो है याद करने में सफल हो जाएंगे। तो निश्चित तौर पर आज के इस लेक्चर में जो कि लगभग आधे घंटे का लेक्चर होने वाला है, तो हम ये चाहेंगे कि अब इतना ही जो है रखते हैं, क्योंकि इतने इतने करके जो है आप धीरे धीरे जो है इस स्तर के जो है पर्यायवाची को आप तैयार करेंगे डेली जो है, तो निश्चित तौर पर आप इसमें जो है एक समृद्ध स्तर की तैयारी प्राप्त कर पाएंगे। और एक और विशेष चीज़ हम आप लोगों को बताने का प्रयास करेंगे कि ऐसे शब्दों का आप अपने मित्रों से बात करने के दौरान, विभिन्न लोगों की स्थिति को बताने के दौरान, विभिन्न लोगों की विशेषता को बताने के दौरान बार बार प्रयोग कीजिए। जैसे अगर आप आपस में बैठे हुए हैं, बातचीत कर रहे हैं, तो जिसको कहते हैं हंसी और ठिठोली, अगर आप उस परिस्थिति में जो है यहाँ पे दुकूल शब्द का भी प्रयोग करते हैं तो ये आपके वार्तालाप को भी बेहतर बनाएगा, आपका जो है मन भी प्रसन्नचित करेगा और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि परीक्षा के लिहाज से आपका एक बहुत ही विशिष्ट शब्द जो है वो तैयार हो जाएगा। तो निश्चित तौर पर हम ये उम्मीद करते हैं कि इसके पूर्व का जो लेक्चर था जिसमें हम लोगों ने पर्यायवाची के जो परिभाषा, नियम, अभ्यास और तुलना के साथ साथ जो है विभिन्न प्रकार के सावधानी पर चर्चा किया था, विभिन्न प्रकार के नियम और ट्रिक्स पर चर्चा किया था, उसको ध्यान में रखते हुए इसे अगर आप जो है अपने प्रयोग में लाएंगे बार बार, तो निश्चित तौर पर आपकी स्थिति और आपकी तैयारी बहुत ही समृद्ध स्तर की हो जाएगी। तो आप इसका जो है एक से दो बार इसके बाद जरूर अध्ययन कीजिए और परीक्षा के लिहाज से अपने आप को मजबूती के साथ उतारने का प्रयास कीजिए। तो आज के लेक्चर में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ इससे आपकी तैयारी को एक नई दिशा मिलेगी और जल्द ही हम अगले लेक्चर में इसके दूसरे भाग को लेकर के आएंगे, जो कि इतनी ही जो है महत्वपूर्ण आपके लिए जो है होगा। तो आज के लेक्चर में बस इतना ही। आप सभी लोगों को नमस्कार। आगे पुनः हम जो है एक नए टॉपिक के साथ आप लोगों से मिलेंगे।